नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगी छोटे से गुड़ेर के पौदे पर कितना फ्यारा फूल खिला हुआ है तो आप भी चाहते हैं हमारे गुड़ेर के पौदे पर इसी तरीके से फूल खिलें तो इस वीडियो को पूरा देखे वर द्यान से चैनल पर तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आगे यह देखिए हमारे गुड़ेर के पौदे पर कुछ फूल भी खिले हुए हैं कुछ बड़्स भी बने हुए हैं और दोस्तों हमारे गुड़ेर के पौदे पर कुछ पत्तियां पीली हो गई हैं पीली पत जलके पौदे पर इसी तरीके से पीली पतियां पढ़ें तो आप उन पीली पतियों का कट कर देना हैं जैसे कि मैंने किया हुआ है और दोस्तों हम गुड़य के पौदे को एक से दो गंटे की दूप में जरूर रखें जैसे कि मैंने रखा हुआ है और हम इस पौदे को एक से दो कंटे की दूप में रखेंगे तो हमारे पौदे की जो गमले की मिट्टी है जो तब कर सॉल मीडिया बन जाएगी ये देखिए मेरे गमले की मिट्टी है जो सॉल मीडिया बन चुकी है तो दोस्तो हमारे गुड़ेल के पौदे की जो मिट्टी है गुलाब के पौदे की 1-1.5 इंच गेरी गुडाई करनी है और दोस्तो हम गुड़य के पौदे में बनाना फिल फटीलायर भी इस्तमाल कर सकते हैं उसमें पाया आता है मेलसियम, पुटेसियम, केलसियम अधिक मात्रा में पाया जाता है आप भी इस बनाना फिल फटीलायर को फूल वाले पौदे में ही यूज कर सकते हैं अब जानेंगे गुड़य के पौदे के लिए गोवर की खात ये देखिए मैंने 50 ग्राम गोवर की खात ली हुई है हमको दोस्तों 50 ग्रामी गोवर की खात लेनी है जादा नहीं लेनी है तो दोस्तों हम इसे अपने पौदे में डाले देते हैं और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे अब जानेंगे गुड़य के पौदे के लिए फटीलाजर ये देखिए मैंने एक प्याज ली हुई है हम इस से किसी चाकू से इसके चिलके उतारे लेंगे कुछ लोग ऐसा करते हैं प्याज के चिलकों को यूई फैक देते हैं तो दोस्तों हम बनाते हैं ओइन फिल फटीलाजर वो भी और गैनिक और हम इन चिलकों को किसी फिलेट में उतार कर रख लेंगे और दोस्तों उतारने के बाद हम एक लीटर पानी ले लेते हैं एक लीटर पानी में इन चिलकों को डाले देंगे और 24 गंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और दोस्तो आप भी फ्याज के चिलकों से ओउन फिल्ट फटिलाजर बना सकते हैं ये देखिए 24 गंटे ओचुके हैं हमारा ओउन फिल्ट फटिलाजर बनकर त्यार हो गया है अब हम चिलकों को बाहर निकाल देंगी तो दोस्तो आप भी on field fertilizer गुड़ायल के पौदे में इसी तरीके से इस्तमाल करेंगे तो आपके गुड़ायल के पौदे फूलों से लदे रहे हैं तो दोस्तो हम इस fertilizer को गुड़ायल के पौदे में डाले देते हैं तो दोस्तो अभी तक आपने हमारा चैनल सस्क्राब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सस्क्राब करें वीडियो अच्छी लोगी तो वीडियो लाइक करें मैं मिलते हूं अगली वीडियो में ठेंक यू